मैं भारत को भरतियता की मानिता के आधार पर उसे खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ आपको सुनकर हैरानी होगी कि कई बड़ी वीमारियां इतनी बड़ी हैं कि एलोपैथी के डॉक्टर हाथ उठा देते हैं कि अब ये हम करी नहीं सकते एक नाम लेके बताता हूँ किड्नी फेलियर दोनों किड्नी एक साथ फेल कर जाती हैं एलोपैथी के डॉक्टर हाथ उठा देते हैं वो कहते हैं या तो किड्नी ट्रांस्प्लांट करो नहीं तो मरने का इंतजार करो डाइलेसिस थोड़े दिन करते हैं उसके बाद डाइलेसिस की भी लिमिट टूट जाती है अब जड़ी बूटी रहस में इसके लिए इतनी अक्सीर दवा है जिसका मैंने हजारों मरीजों पे इस्तेमाल करके देखा पीपल के पत्ते का रस नीम के पत्ते का रस सवेरे और शाम आदा आदा कप या चौथाई चौथाई कप किसी भी किड्नी पेशन्ट को पिला दो तीन महिने में फिर वैसे ही भागने लगता जो बीमारी के पहले था अब ये बताओ पीपल कहा नहीं मिलता और ये बताओ नीम कहा नहीं मिलता अब पीपल और नीम के पत्ते के रस से इतना बड़ा चमत्कार हो जाता है तो ऐसे एक दो नहीं लाखों चमतकार हैं आयुरवेद में बस इसको जानने की जरूरत है